हेलो दोस्तों, जय माता दी। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और दोस्तों आप अपने कार्य में सब व्यस्त भी होंगे। तो स्वागत करती हूँ अपने एक नए ब्लॉग में अपने यूट्यूब चैनल पे हिमाचली व्लॉगर के एस यानी कि कांता शांडिल सतहत्तर। तो दोस्तों देखिए, आज मैंने बहुत सालों के बाद पहली बार होली खेली है। बहुत ही साल हो चुके हैं, मुझे तो याद भी नहीं है मैंने कब होली खेली थी इससे पहले, मतलब तीस पैंतीस साल पहले मैंने होली खेली होगी। तो आज मैंने भी फुल एंजॉय किया और मुझे मौका मिल गया। तो दोस्तों बड़े शहरों की तरह तो नहीं हमारे यहाँ होली होती, पर फिर भी काफ़ी अच्छा इंतज़ाम हमारे यहाँ जो होती है, हमारे सोसाइटी बनी है अपने, उसकी एक कमेटी बनी हुई है अपने सेक्टर की, यहाँ पे सेक्टर तीन की। तो यहाँ बहुत अच्छा सुंदर सा पार्क है, आप देख सकते हैं। और लोग यहीं पे होली का इंतज़ाम किया गया, होली खेलने का पूरे मोहल्ले वाले लोगों का। तो देखिए दोस्तों, खाने पीने का पूरा इंतज़ाम था। मैं खाना खाने तो नहीं गई, पर मुझे थोड़ा सा टाइम मिला था तो मेरा मन किया कि चलो वीडियो शूट करने। सिर्फ मैं वीडियो शूट करने ही गई थी आप लोगों को बताने के लिए कि हमारे यहाँ होली किस तरह से मनाई जाती है। तो हमने रंग तो पहले घर में लगा लिया था, आपने मेरी पिछली वीडियो भी देखा है और यहीं की एक डांस की वीडियो भी आपने देखी है। वीडियो मैंने बहुत सारी शूट की थी दोस्तों, पर कितना एक आप लोगों के साथ शेयर करूँ तो फिर आप भी बोर हो जाएंगे। पर मेरा मन था कि चलो मैंने इतने सालों बाद होली खेली और मुझे वहाँ पे जाते ही गुजिया दी और बहुत सब लोगों ने देखी मुझे रंग लगाया है। ये भाई साहब भी मुझे रंग लगा रहे यहीं पे के हैं और छोटे बड़े का भेदभाव ना करते, सबको पता है कि मैं यहाँ काम करती हूँ। पर ये इन लोगों में सब में ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ छोटा बड़ा सब बराबर है। ये देखिए हमारी रिश्तेदार थी तो मुझे देखते ही टूट पड़ी थी मुझ पे, पर इन्हें पता था मैं वीडियो बना रही हूँ तो इन्होंने आराम से। वैसे हमारे यहाँ ना दोस्तों रंग ना बड़े प्यार से लगाया जाता है, कोई इस तरह से नहीं है कि जैसे बहुत से लोग ज़बरदस्ती भड़ास निकालते हैं, नहीं। ये आप देख ही रहे एक दूसरे को रंग लगाते हुए और गले लगाते हुए। और तो हाँ दोस्तों, ये देखिए खूबसूरत सा, और मुझे देखिए क्या मिला है होली पे गिफ्ट और किसने दिया, तो ये मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखिए मैंने ये जब गिफ्ट लाए थे ना तो मैंने मुझे नहीं पता था कि हम लोगों के लिए ही है, तो मैडम ने यहाँ पे सजा के रखे, तो मैंने इसकी वीडियो शूट कर ली थी पहले ही, पर बाद में मैडम जी ने हम लोगों के लिए ही दे दिए थे ये गिफ्ट। जो जो भी हम यहाँ पे काम करते तीन चार लोग, रीना, शारदा, आप अगली वीडियो में देखोगे हम बाज़ार घूमने गए थे। तो दोस्तों मैं फिर वीडियो बनाते बनाते वापस आने लगी। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल सा पार्क लग रहा है। आते हुए भी मैं वीडियो, मेरा मन था, ये हमारे बंटी जी और मेरे ही रिलेटिव है तो इनको पता है मेरा चैनल है, ये वीडियो देखते हैं मेरे। तो जिन लोगों को पता है अपने आप ही कैमरे के आगे आ रहे थे। तो ये देखिए फुल मस्ती की बच्चों ने, बड़ों ने होली में। और ये देखिए दोस्तों, होली के बाद दूसरे दिन यहाँ एक बहुत bada hadasa होते होते बच गया, जान बच गई है, बस वही है दोस्तों। ये यहाँ पे हमारे यहाँ जहाँ मैं काम करती हूँ मैडम के घर में थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और यहाँ पे एक बहुत bada hadasa होते होते बचा, क्योंकि यहाँ जो स्टेयर्स है पौड़ियाँ उसको तोड़ रहे थे दूसरी जगह के लिए, पर वो जो काम कर रहे थे ना यहाँ पे लेबर के लोग, तो वो इस पौड़ी पे ही चढ़े हुए थे और ऊपर से तोड़ने शुरू कर रहे थे और ये एकदम पूरी सीढ़ी दोस्तों नीचे धड़ाम से गिरी, हमें ज़ोर की आवाज़ आई। और ये देखिए दूसरी सीढ़ियाँ भी टूट गई, जो दूसरी नई सीढ़ियाँ लोहे की बनी थी ना, तो इसके बाहर नहीं सहन पा कर पाई, तो एक साइड से ये भी पूरी टूट चुकी है। तो मैंने कहा चलो वीडियो पर आप लोगों के साथ शेयर किया जाए कि देखिए किस तरह से बहुत bada hadasa होते होते टला। तो हमें तो पता नहीं है, अंकल जी देखिए इनकी ये सत्तर साल से ऊपर की है दोस्तों, तो ये अभी भी काम करते हैं। तो मैं ज़रूर इनका वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैंने इनसे कहा था अंकल जी आप काम क्यों करते हैं, इनकी भी सोच मेरे जैसी है कि हमें अपने बच्चों पे डिपेंड नहीं रहना है। और तो ये देख सकते हैं दोस्तों आप, इधर से मैंने दिखाया कि यहाँ से टूट के सीढ़ियाँ नीचे गिर गई और इसमें मतलब सपोर्ट बहुत कम थी, इसीलिए ये हादसा हुआ। और वो लड़का जो है इस पे ड्रिल लेके ऊपर से तोड़ रहा था, ऊपर जाके था, और उस पे क्या बीती होगी, क्या गुजरी होगी। हमारे तो ना काफ़ी देर तक मतलब दिल की धड़कनें रुकी रही जब हमें पता चला, पर जान बची लाखों पाए। तो ये देखिए दोस्तों, पुरानी मैंने मेरे पास वीडियो पड़ी थी ना सीढ़ियों की थी कि इस तरह से था पहले यहाँ पे। वैसे तो ये तोड़ दिया गया है, खुद तोड़ा है, पर क्योंकि मतलब हादसा हो गया था ना, जैसे तोड़ते तोड़ते अपने आप ही पूरी सीढ़ियाँ नीचे बैठ गई थी। तो दोस्तों आपको कैसी लगी मेरी वीडियो तो कमेंट करके ज़रूर लिखना। ये पुरानी स्टेयर है दोस्तों जो पहले थी, अब ये टूट चुकी है, अब इसकी यादें ही रह गई है। और इस तरह के यहाँ पे फूल होते थे। ये मेरे काफ़ी दिनों की वीडियो थी, मेरे फ़ोन में पड़ी, तो मैंने कहा चलो शेयर की जाए आप लोगों के साथ।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। और दोस्तों हाँ जी, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन अवश्य प्रेस करें। तो लाइक करो, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में, एक बहुत ही खूबसूरत सी वीडियो आएगी।